Hello everyone, welcome back to my channel. Hope you are doing good. So guys, आज का जो वीडियो है वो एक मेकअप वीडियो है और इस वीडियो में मैं ईद लुक क्रिएट कर रही हूँ। I know मैं बहुत लेट हूँ लुक क्रिएट करने में, बट here it is. तो सबसे पहले आप अपने फेस को अच्छे से वॉश करके प्रेप कर लो, देन प्राइमर लगा लो अच्छे से, और उसके बाद कोई भी फाउंडेशन अच्छा सा ले सकते हो आप अपने हिसाब से। मैंने बिल्कुल लो कवरेज वाला फाउंडेशन लिया। देन मैं कंसीलर लगा रही हूँ जहाँ पे मेरे थोड़े डार्क एरियाज़ है वहाँ पे, और उसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। मैंने सोचा था ना कि मैं ये बहुत ही नेचुरल सा लुक करूँगी डे के हिसाब से, बिकॉज़ ईद मोस्टली लोग डे डे में रेडी होते हैं इसीलिए। बट ये करते करते कुछ ज़्यादा ही ग्लैमरस बन गया और बहुत ही अच्छा था। तो आप, मैं जैसे कर रही हूँ ना, आप वैसे ही कर सकते हो डे के लिए, बट थोड़ा कम फाउंडेशन लगाना, थोड़ा सा नेचुरल फाउंडेशन लगाना, कंसीलर थोड़ा सा लाइट लगाना, एंड देन शिमर मत ऐड करना एंड हाइलाइटर मत लगाना, तभी आपका डे लुक क्रिएट हो जाएगा। इसके बाद मैं अपने आईब्रोज़ को फिल करूँगी अच्छे से। आ, मैं पहले स्पूली से अपने आईब्रो कॉम कर लूँगी, देन अपने पूरे आईब्रोज़ को अच्छे से फिल कर लूँगी। सो गाइज़, ये लुक को ना आप ईद पे भी कैरी कर सकते हो, डे हो या नाइट हो, और इसके अलावा आप कोई भी फंक्शन में कैरी कर सकते हो। बहुत ही सिंपल सा लुक है, बहुत ही न्यूट्रल सा एंड ग्लैमरस लुक है, ठीक है। सो, आप सब बताओ आपके ईद के क्या, ईद के क्या सब प्लान है, आप लोग कैसे इंजॉय करते हो। देन देन इसके बाद मैं अपने आईब्रो को थोड़ा आउटलाइन कर लूँगी अच्छे से शेप दे के, और अपने आईलिड पे भी कंसीलर अप्लाई कर लूँगी। ऐसे करने से ना आपके आईब्रो का शेप बहुत ही अच्छा आता है, जो एक्सेस आईब्रो का लगा रहता है ना वो भी हट जाता है, तो बहुत ही अच्छा लगता है ये स्टेप। इसके बाद मैं पूरे फेस को अच्छे से कॉन्टोरिंग करूँगी। आप चाहे तो आप ये सब पार्ट स्किप कर सकते हो, बट मेरा फेस थोड़ा अच्छा भी है तो मैं कॉन्टोरिंग हरगिज़ करती हूँ, हमेशा करती हूँ अच्छे से। कॉन्टोरिंग करने से ना आपके फेस को अच्छा सा डायमेंशन मिल जाता है, अच्छा लगता है। और उसके बाद मैं बहुत ही अच्छे से सेम ब्यूटी ब्लेंडर लेके उसको ब्लेंड कर लूँगी बहुत ही अच्छे से, कोई भी हार्श लाइन ना हो, बिल्कुल ही नेचुरल लगे। और अगर आप डे के हिसाब से कर रहे हो ना तो बहुत ही अच्छे से ब्लेंड करना, वरना धूप में और डे लाइट में ना सब कुछ समझ में आता है। इसलिए मैं इस सेम लुक को मेरे घर में कुछ दिनों के बाद फंक्शन है उसमें कैरी करने वाली हूँ, बिकॉज़ इसका जो आउटकम आया था ना वो बहुत ही मुझे अच्छा लगा था। मैंने कोई भी प्लान नहीं किया था कि मैं ऐसा मेकअप करूँगी, जस्ट लेके बैठ गई थी और करते करते बहुत ही अच्छा से मेकअप हो गया था।
और अगर आप डे में मेकअप कर रहे हो ना तो प्लीज़ अपने सनस्क्रीन को बिल्कुल भी ना भूलें और बहुत अच्छे से अपने सनस्क्रीन को अप्लाई करें। इसके बाद मैं एक पाउडर लेके अपने पूरे फेस को सेट कर रही हूँ। Then मैं जहाँ जहाँ क्रीम कॉन्टूर की थी, वहाँ पे पाउडर कॉन्टूर भी अप्लाई कर रही हूँ। एंड उसके बाद मैं एक लिपस्टिक लेके अपने चिक्स पे लगाऊँगी एज अ ब्लशर। आप चाहो तो आप चिक टिंट भी लगा सकते हो और बहुत ही प्यारा सा कलर है इस लिपस्टिक का और इसको अच्छे से ब्लेंड कर लो। आप ना इस स्टेप को पाउडर लगाने से पहले करोगे तो ज़्यादा बेटर होगा। मैं भूल गई थी तो इसलिए मैं अभी कर रही हूँ। एंड उसके ऊपर से पाउडर ब्लश लगा लो, इससे आपका ब्लश ना पूरा लॉन्ग डे लास्टिंग रहेगा, पूरे दिन अच्छे से जगह से हिलेगा भी नहीं। देन मैं हाइलाइटर अप्लाई कर रही हूँ और आ, मैं थोड़ा पिंकिश टोन में हाइलाइटर अप्लाई कर रही हूँ आज बिकॉज़ मेरा डे ड्रेस भी पिंक है इसीलिए। और नोज़ हाईलाइट करना तो बहुत इंपॉर्टेंट है। आप ना इस स्टेप को अगर डे में कर रहे हो इस मेकअप को तो इस स्टेप को आ, स्किप कर सकते हो बिकॉज़ डे में ना आपका हाइलाइटर बहुत ही ज़्यादा समझ में आता है। तो आप इसकी जगह ना इल्यूमिनेटर लगा सकते हो अपने फाउंडेशन में मिला के। देन इसके बाद एक काजल लेके पतला सा आईलाइनर लगाएँगे, आईलाइनर जैसा लगाएँगे और उसके एक क्लीन ब्रश के हेल्प से उसको अच्छे से ब्लेंड कर देंगे और ब्लेंड करते करते विंग भी हम लोग निकाल लेंगे जितना आपको चाहिए उस हिसाब से। देन एक पिंकिश पीच कलर का मैं आई शेडो लेके अपने पूरे लीड पे लगा रही हूँ अच्छे से और जो ब्लैक काजल लगाया था उसके ऊपर भी लगा रही हूँ। और उसको बहुत ही अच्छे से ब्लेंड करेंगे। देन फिर से ब्रश के हेल्प से मैं अपने आईलाइनर को स्मच कर रही हूँ। देन एक पिंकिश शिमर लेके मैं अपने आईलिड पे लगा रही हूँ। मैं मिडिल आईलिड के मिडिल पे लगाई हूँ। देन आपको एज इनर कॉर्नर में मैं यहाँ पे काजल लगा के देन ब्रश के हेल्प से उसको अच्छे से सेट कर रही हूँ। अरबिक आइस जिसको बोलते हैं वैसा कर रही हूँ। देन उसके बाद मैं सेम ब्लैक काजल लेके अपने आ, आ, नीचे के आईलिड पे अप्लाई कर रही हूँ और उसको अच्छे से स्मज कर रही हूँ ब्लैक आई शेडो लेके। और ये है मेरा फाइनल लुक। इसके बाद आप इनर कॉर्नर को और ब्राउ बोन को हाईलाइट कर लो, ठीक है। एंड देन इसके बाद मैं कोई भी फॉल्स लैसेस नहीं लगा रही हूँ, सीधा मस्करा लगा रही हूँ और मैं डो कोट अच्छे से मस्करा लगा रही हूँ। और इसके बाद मैं लिप लाइनर लेके अपने लिप को आउटलाइन करूँगी और ये लिप लाइनर ना बहुत ही अमेजिंग है। तो आप अपने इस पार्ट को आप स्किप कर सकते हो अगर आप चाहो तो। मेरा आज मन किया तो मैं इसको कर रही हूँ। देन मैं अपने ड्रेस से मैचिंग एक लिपस्टिक लेके अपने पूरे लिप पे अच्छे से अप्लाई कर लूँगी और वो थोड़ा डार्क कलर था तो इसलिए मैं मिडल में भी थोड़ा सा लाइट कलर स्विस ब्यूटी का लिपस्टिक था मेरे पास, बुलेट लिपस्टिक, वो लाइट कलर का है बिल्कुल, उसको मैं अपने लिप के मिडल में लगा लूँगी और इससे ना लुक बहुत ही अमेजिंग आया था लिप का, आप देख सकते हो। और मुझे ना तिल बहुत पसंद है तो इसलिए मैंने तिल भी दो बना लिया था। और ये है मेरा फाइनल लुक। होप आपको ये मेरा लुक पसंद आएगा और अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। Till then bye bye, take care and Eid Mubarak all of you.